दोस्तो, ओपो F25 प्रो मोबाइल में हमें फ्लैक्षिप लेबेल का कैमेरा मिल रहा है, सेल्फी कैमेरा भी बहुती अच्छा दिया गया है इस मोबाइल में, इस फोन में आमें डिस्प्ले भी बहुती बढ़िया कौलिटी का मिल रहा है, पर्फॉमेंस वाइस देखा जाए तो इस phone में हमें performance भी अच्छा मिलेगा, looks wise iPhone देखने में बहुत ही खुब शुरत किया गया है, तो इस phone में हमें क्या-क्या feature specification देखने को मिल रहा है, mobile का price क्या है, mobile का सा होगा आपके लिए यह जानने के लिए वीडियो को इन तक देखिए, तो शुरू करते आज का वीडियो, नमस्ते दोस्तों मैं आनंद और आप देख रहे हो, आनंद टेक वाल्ड, अभी तक इस channel का अ दिस्प्ले के तरब जान लेती, इस phone में हमें display कैसा देखने को मिल रहा है, तो इस mobile में हमें मिल रहा है, 6.7 इंच, Full HD+, AMOLED पांच होल डिस्प्ले, mobile में हमें जो display मिल रहा है, उसका screen refresh rate हमें मिलेगा, 120Hz, और इस दिस्प्ले का brightness हमें मिलेगा, 1100 nits, और इस display के ऊपर हमें panda glass का protection मिलेगा, और इस display में हमें HDR10+, का support भी देखने को मिल जाएगा, तो दोस्तों इस mobile का display के बारे में बात किया जाए, तो इस phone में हमें display बहुत ही बढ़िया quality का मिल रहा है, skin refresh rate भी बढ़िया मिल रहा है, इसके बज़े से mobile से आप कोई game खिलोगे, या mobile कोई use करोगे, उ outdoor में heavy sunlight में भी display का visibility ठीक ठाकी रहेगा, और गास protection average level का मिल रहा है, और वीडियो भी एक्पिरेंस हमें ठीक ठाकी मिलेगा, इस mobile में ही हम बोल सकते है, चलते है mobile के looks के तरफ, looks wise ये phone देखने में बहुत ही premium एक mobile देखने में लग रहा है, आपको ये mobile का एसा लग रहा है, ज 7.5 mm, मतलब दोस्तों ये mobile बहुत हलका और बहुत ही पतला mobile है, इसके वज़े से mobile को जब आप use करोगे तो in hand feelings अच्छा होगा, आपको use करने में बहुत ही अच्छा लगेगा, और इस mobile में हमें एकदम latest android version android 14 मिल रहा है, color os 14.0 user interface के साथ, आभी जान लेते हैं इस phone में हमें battery कैसा मिल रहा है, तो इस mobile में हमें मिल रहा है 5000 mh का lithium-ion battery 67 watt fast charging support के साथ, mobile में हमें जो charging connector मिल रहा है, वो है USB type C और इस phone में हमें कोई 3.5 mm headphone port नहीं मिलेगा, इस में हमें type C headphone port ही मिलेगा, और इस mobile का box के साथ भी हमें 67 watt charger free मिलेगा, इस phone का sound quality का बात करे तो इस phone में हमें sound quality average level ठीक-ठा की मिल रहा है, चलते हैं इस mobile का camera के तरफ जान लेती है, इस phone में हमें camera कैसा मिल रहा है, तो इस mobile का rear side में हमें मिल रहा है 64 megapixel का triple camera, primary जो lens है, वो है 64 megapixel का, जिसका aperture है f1.7 और इसमें हमें omnivision OVB 64B sensor देखने को मिलेगा, दोस्तों ये sensor बहुत ही बढ़िया quality का एक sensor है, इसके बज़े से इस mobile से आप कोई photo उठाओगे, वीडियो उठाओगे, उस time में photo video का quality आपको जबरदस्त मिलने वाला है, और इसमें हमें YS का support भी मिल जाएगा, मतलब optical image stabilization का support मिल जाएगा, इसके बज़े से आप photo video उठाने के time, shake होने का probability बहुत ही कम रहेगा, 112 degree और इसमें हमें Sony IMX 355 sensor देखने को मिलेगा, दोस्तों ये sensor भी बहुत ही अच्छा देया गया है इस phone में, इसके बज़े से आप ultra wide angle photo जब उठाओगे, उसका quality भी आपको जबरदस्त मिलने वाला है इस mobile में, और इसके बाद हमें मिल जाएगा एक useless 2 megapixel का macro lens, और इस mobile का front म हमें मिल रहा है 32 megapixel का selfie camera जिसका aperture है f2.2 और इसमें हमें Sony IMX 615 sensor देखने को मिलेगा, दोस्तों selfie camera भी बहुत ही बढ़िया दिया गया है इस phone में, आप इस mobile से selfie जबरदस्त उठा पाऊगे, अगर आप selfie उठाने का शौकिन हो तो ये mobile ज़रूर आप try कर सकते हो, क्योंकि इसक आपको बहुत ही अच्छा देखने को मिल रहा है, दोस्तों इस mobile का rear camera और front camera दोनों के साथ ही आप 4K में वीडियो शूट कर पाऊगे, 30fps में, ये mobile अभी market में, दो color video के साथ launch हुआ है, awesome blue और lava red, कौन सा color video आपको सबसे ज़्यादा पसंद में आ रहा है, जरूर मुझे comment करक लावा red color सबसे ज़्यादा अच्छा लग रहा है, अभी चलते है इस mobile का security का तरब, security का तरब देखा जाए, तो इस phone में हमें मिल रहा है, in display, fingerprint sensor और face unlock का facility, अभी चलते है दोस्तों इस mobile का connectivity का तरब, connectivity का तरब देखा जाए, तो इस phone में हमें मिल रहा है, 5G, Wi-Fi 6 Dual Band, Bluetooth 5.2 अभी जान लेते हैं, इस mobile में हमें performance कैसा देखने को मिल रहा है, मतलब इस में हमें processor क्या मिल रहा है, तो इस phone में हमें मिल रहा है, MediaTek Diamond City 7050 processor, एक 6NM Octocore processor है, जिसका maximum clock speed है, 2.6 GHz, और इस में हमें ARM Mali G68 MC4 GPU देखने को मिल रहा है, तो दोस्तों इस mobile का performance के बारे में बात कि जाए, तो इस phone से आप game ठीकठा केल पाओगे, multitasking भी ठीकठा की कर पाओगे, all over इस mobile का performance आपको बढ़िया देखने को मिल रहा है, लेकिन दोस्तों बहुत हाई-end का कोई आप काम करना जाओगे, या high graphics का कोई काम करना जाओगे इस mobile के साथ, तब आपको थोड़ा बहुत आता सकते हैं, बाकि इस mobile में आपको performance ठीकठा की मिल रहा है, यह mobile अभी market में दो storage और RAM variant के साथ launch हुआ है, इसमें हमें 8GB RAM, 128GB internal storage और 8GB RAM, 256GB internal storage, इस mobile में जो RAM का technology यूज़ किया गया है, वो है LPDDR4X और इसमें हमें UFS 3.1 storage type देखने को मिलेगा, मतलब दोस्तों इसमें हमें RAM ठीक ठाकी मिल रहा है speed का, लेकिन storage type बहुत ही fast मिल रहा है, और इस phone में हमें hybrid SIM card slot मिलेगा, मतलब एक साथ दो SIM या एक SIM और एक memory card आप आराम से set कर पाऊगे इस phone में, हम तो सब कुछ जान लिए है, इस phone के बारे में आभी जान लेते हैं इस mobile का price का है, तो इस mobile का 8GB RAM, 128GB internal storage variant का price है, 25999 रुपीज, तो ये mobile आपको कैसा लगा, जरूर मुझे comment करके बताए, वीडियो अच्छा लागे तो वीडियो को एक like कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ share कीजिए, नेक्स्ट वीडियो में फिर मुलाकात होगा, बाई!